ओम श्री हनुमते नमः। Shreehanuman Astrology प्रिय मित्रों नमस्कार। आज आपको बताएंगे, जानकारी देंगे धनु राशि वाले जातकों के लिए माह अप्रैल यानी अप्रैल का महीना 2022 कैसा रहेगा, क्या ग्रहों के शुभाशुभ प्रभाव घटित होंगे, आपका स्वास्थ्य, आपकी हेल्थ, आपका धन परिवार, बैंक बैलेंस, फाइनेंस, आपकी छोटी मोटी यात्राएं, ट्रैवलिंग, आपका कॉन्फिडेंस, भूमि मकान वाहन प्रॉपर्टी, लग्जरी लाइफ, घर की शांति, संतान सुख, विद्या एजुकेशन सुख, नई नौकरी, तरक्की उन्नति, शत्रु, ऋण और रोग की स्थिति, आपका दाम्पत्य जीवन, वैवाहिक जीवन, नए विवाह संबंध, प्रेम संबंध, बिजनेस पार्टनरशिप, विदेशों की यात्राएं, लंबी दूरी की यात्राएं, धार्मिक स्थान की यात्राएं, तरक्की उन्नति, करियर और लाभ की दृष्टि से कैसा रहेगा, इसकी जानकारी देंगे। Cut to cut, point to point, आपका ज़्यादा समय नहीं लेंगे। और मित्रों, यह फलादेश चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्र राशि नहीं मालूम है तो अपने प्रचलित नाम से देख लीजिए, और चैनल पर नए हैं तो आपसे विनती है सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन दबाएं। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में जाएं, लिखें जय श्री राम, जय श्री हनुमान। एक नज़र ग्रह गोचर पर डाल लेते हैं। सूर्य अभी मीन राशि में संचार कर रहे हैं और 14 अप्रैल को अपनी उच्च मेष राशि में प्रवेश करेंगे। आ, मंगल की जो स्थिति है अभी अपनी उच्च मकर राशि में संचार कर रहे हैं और 7 अप्रैल को कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। बुध नीच राशि में संचार कर रहे हैं, 8 अप्रैल को मेष राशि में प्रवेश करेंगे। देवगुरु बृहस्पति अभी कुंभ राशि में संचार कर रहे हैं और 13 अप्रैल को अपनी स्वगृही मीन राशि में प्रवेश करेंगे। शुक्र अभी कुंभ राशि में ही संचार कर रहे हैं, 27 तारीख को मीन अपनी उच्च मीन राशि में जाएंगे। और शनि अभी आ, मकर राशि में स्वगृही राशि में संचार कर रहे हैं और 29 अप्रैल को अपनी मूल त्रिकोण कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। राहु वृषभ राशि में संचार कर रहे हैं, 12 अप्रैल को वक्री होकर कुंभ राशि सॉरी मेष राशि में प्रवेश करेंगे 18 महीने के लिए। और राहु के साथ ही केतु भी 18 महीने के लिए वक्री होकर तुला राशि में प्रवेश करेंगे, अभी वृश्चिक राशि में संचार कर रहे हैं। यह आपके ग्रह गोचर की स्थिति। चलिए बात कर लेते हैं धनु राशि वाले जातकों के लिए। सबसे पहले हेल्थ, स्वास्थ्य की दृष्टि से, स्वास्थ्य है तो सब कुछ है, वरना सब कुछ व्यर्थ है। यहाँ के लॉर्ड जो आपके देवगुरु बृहस्पति हैं, अभी तो कुंभ राशि में हैं, थर्ड हाउस में, लेकिन 13 तारीख के बाद बहुत अच्छी स्थिति आपके लिए बन रही है। क्योंकि देवगुरु बृहस्पति 13 अप्रैल को अपनी स्वगृही मीन राशि में जब आ जाएंगे केंद्र में, तो हंस नामक योग बनाएंगे। यह योग पंच महापुरुष योग में से एक योग होता है जो कि बहुत शुभ होता है। तो 13 तारीख के बाद आपका शारीरिक मानसिक संतुलन बिल्कुल अच्छा रहेगा, आध्यात्मिकता का भाव जागेगा। और अगर आप आध्यात्मिक लाइन में हैं, आप कथावाचक हैं, उपदेश तो आप उपदेशक हैं, आप धर्मगुरु हैं, आप ज्योतिषी हैं, आप प्रोफेसर हैं, टीचर हैं, ज्ञान बांटने का काम करते हैं, तो उसमें बहुत वृद्धि होगी, तरक्की उन्नति मिलेगी। मानसिक और शारीरिक संतुलन आपका ठीक रहेगा।
नए नए आइडियाज़, नए नए विचार आपके माइंड में आएंगे और साथ में हेल्थ की दृष्टि से भी बहुत अच्छी स्थिति रहेगी। आपकी कार्य करने की शैली, कार्य करने की क्षमता, आपकी व्हील पावर बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। आपकी पर्सनैलिटी का डेवलपमेंट होगा और साथ में आपकी बॉडी लैंग्वेज बहुत स्मार्ट हो जाएगी। तो ऑल ओवर यहाँ तेरह अप्रैल के बाद बहुत अच्छी स्थिति है, बिल्कुल आपके फेवर में है, एकदम आपके पक्ष में है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं आपके फैमिली फाइनेंस की। फैमिली फाइनेंस की दृष्टि से भी अच्छी स्थिति है। परिवार में कोई मतभेद डिफरेंसेस से दूर होंगे। कोई पैतृक संपत्ति को लेकर वाद विवाद था वह दूर होगा। पैतृक संपत्ति की प्राप्ति हो सकती है। परिवार वालों का लाभ सहयोग आपको प्राप्त होगा। आपके जमा धन कोष बैंक बैलेंस में वृद्धि होगी। तो ऑल ओवर यहाँ स्थिति आपके पक्ष में। कोई इन्वेस्टमेंट वगैरह करना चाहें आप, कोई निवेश करना चाहें तो आप तो, तो, तो मतलब भविष्य के लिए तो आप ज़रूर कर सकते हैं। ये अच्छा समय है, इसको आप लाभ उठाएं। उसके बाद थर्ड हाउस की बात कर लेते हैं। तो यहाँ भी स्थिति आपके अनुकूल, आपके पक्ष में रहेगी। सेल्फ कॉन्फिडेंस आपका बना रहेगा, आपके पराक्रम में वृद्धि होगी, आपकी इंपॉर्टेंस बढ़ेगी। आपके सहकर्मी जो नीचे कर्मचारी कार्यरत हैं या आपके नौकर चाकर, आपके छोटे भाई बहन, आपके प्रिय बंधु, वेल विशर, पड़ोसी, मिलने जुलने वाले लोग, नए संबंध, नए कॉन्टैक्ट्स बनेंगे। उनके बीच में आपका वर्चस्व, आपकी इंपॉर्टेंस बढ़ेगी और लाभ गेन करेंगे। छोटे भाई बहनों का भी लाभ आपको प्राप्त होगा। छोटी मोटी यात्राएं ट्रैवलिंग करते हैं, नए कम्युनिकेशन, नए कॉन्टैक्ट्स बनेंगे। छोटी मोटी यात्राओं के थ्रू आपको बिजनेस करते हैं, नौकरी करते हैं तो अच्छा लाभ आपको यहाँ पर मिलेगा। आपकी इंपॉर्टेंस बढ़ेगी, आपकी अहमियत बढ़ेगी, नए कॉन्टैक्ट्स बढ़ेंगे और वहाँ से आप लाभ गेन करेंगे। उसके बाद आगे चलते हैं, बात करते हैं फोर्थ हाउस की। तो यहाँ यहाँ भी स्थिति आपके अनुकूल है, आपके पक्ष में है। यहाँ पर भूमि, मकान, वाहन, प्रॉपर्टी का आपको लाभ मिलेगा। अब तक कोई वाद विवाद चल रहा था तो मिड के बाद, यानी मिड अप्रैल के बाद, चौदह अप्रैल के बाद स्थिति आपके अनुकूल बनेगी। वह वाद विवाद समाप्त हो जाएगा। कोई पैसा फंसा हुआ था, अटका हुआ था, वह बाहर आएगा। और कोई योजना बना रहे हैं मकान लेने की, वाहन लेने की, कोई संपत्ति लेने की, तो प्रयास कीजिए, निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। सारे व्यवधान आपके दूर हो जाएंगे। आपकी माता जी का भरपूर लाभ, सहयोग, आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। घर में सुख संसाधनों में, लग्जरी आइटम्स में वृद्धि होगी, सुख शांति का माहौल बनेगा। तो थोड़ा प्रयास कीजिए, निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी भूमि, मकान, वाहन से संबंधित कार्यों में। उसके बाद बात करें तो संतान पक्ष की। यहाँ की दृष्टि से भी अच्छी स्थिति है और ख़ास तौर से आप ये मान के चलिएगा कि चौदह के बाद तो स्थिति आपके और यहाँ पक्ष में आ जाएगी, क्योंकि वहाँ पर जब उच्च के सूर्य संचार करेंगे तो, तो वहाँ प्रवेश करेंगे तो स्थिति काफ़ी बनेगी। लेकिन थोड़ा राहु के प्रवेश काल जब रहेगा तो थोड़ी मेंटली कन्फ्यूज़न, इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन ये क्रिएट हो सकती है। आपका टेम्पर शॉर्ट हो सकता है, चिड़चिड़ापन आ सकता है।
क्योंकि वहाँ पर राहु के साथ सूर्य आएंगे तो ग्रहण दोष भी बनाएंगे, तो थोड़े मिश्रित फल यहाँ पर मिलेंगे, थोड़े कन्फ्यूजन बढ़ेंगे। तो किसी भी उत्तेजना से, क्रोध से बचें, धैर्य और संयम रखते हुए कोई भी निर्णय लें। आपकी संतान को लेकर आप थोड़ी चिंता, टेंशन, कोई परेशानी आपको क्रिएट हो सकती है, कोई मतभेद संतान के साथ, कोई डिफरेंसेस क्रिएट हो सकते हैं, लेकिन ऐसी स्थिति मत होने दें। उनसे आप दोस्तों जैसा फ्रेंडली व्यवहार करें, उनकी बात को सोचें समझें, उसके बाद कोई आर्ग्यूमेंट करें। तो संतान की तरफ से कोई तकलीफ, कोई चिंता, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर आपको क्रिएट हो सकती है। उनके किसी कार्य में, विवाह शादी में या नौकरी में या बिजनेस में, उनकी हेल्थ में थोड़ी प्रॉब्लम जिससे आप थोड़े चिंतित हो जाएं, परेशान हो जाएं। विद्यार्थी वर्ग के लिए भी थोड़ा कन्फ्यूज़न, इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन, बनते कामों में अड़चने, रुकावटें, सारी चीज़ें क्रिएट हो सकती हैं और थोड़ी एकाग्रता में कमी आ सकती है। कोई कोर्स करना है, डिग्री, मास्टर डिग्री लेनी है, वहाँ प्रयासरत हैं तो थोड़े व्यवधान थोड़े आपको देखने को मिल सकते हैं। लेकिन आप अपना परिश्रम, अपना पुरुषार्थ बिल्कुल करते रहें, चूँकि यह समय स्थायी नहीं है, ग्रह स्थायी नहीं होते, यह ट्रांजिट करते रहते हैं, राशि परिवर्तन करते रहते हैं। तो आज जो आप परिश्रम करेंगे तो कल निश्चित रूप से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। इसलिए आप अपना परिश्रम धैर्य और संयम पूर्वक आप करते रहें। इसके बाद दाम्पत्य जीवन की बात कर लेते हैं। दाम्पत्य जीवन की जो स्थिति आपकी बन रही है यहाँ पर आठ तारीख के बाद ठीक है। आठ तारीख तक तो स्थिति बहुत ठीक नहीं है, थोड़े मतभेद, डिफरेंसेस, विवाह शादी में प्रॉब्लम, प्रेम संबंधों में प्रॉब्लम, कार्य व्यवसाय पार्टनरशिप में प्रॉब्लम। लेकिन सात तारीख के बाद स्थिति आपके अनुकूल, आपके पक्ष में बनेगी। उसके बाद पति पत्नी है, कोई मतभेद, कोई डिफरेंसेस चल रहे थे, दूर होंगे, एक दूसरे की हेल्थ को लेकर चिंतित थे, वहाँ से भी आपको राहत मिलेगी, वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व होएगी। नए प्रेम संबंध स्थापित होंगे, पहले से चल रहे हैं, विवाह शादी में तब्दील हो सकते हैं। अविवाहित हैं, विवाह शादी को लेकर प्रयासरत हैं, सफलता नहीं मिल रही थी, अब आप प्रयास कीजिए, निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। बिजनेसमैन है, व्यवसायी हैं, पार्टनरशिप में कोई कार्य करना चाहते हैं तो आठ तारीख के बाद कीजिए, निश्चित रूप से आप सक्सेस गेन करेंगे, आपको स्टेबिलिटी उसमें मिलेगी। उसके बाद भाग्य स्थान की दृष्टि से यहाँ पर जो स्थिति आपकी बन रही है, चौदह तारीख के बाद थोड़ा स्थिति ठीक बनेगी, भाग्य आपको सपोर्ट करेगा, तरक्की उन्नति के अवसर मिलेंगे। लेकिन आप अपने पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें, उनकी कोई हेल्थ थोड़ी डिस्टर्ब हो सकती है, कोई मतभेद डिफरेंसेस क्रिएट हो सकते हैं पिता के साथ, लेकिन ऐसी स्थिति मत उत्पन्न होने दें। उनका आशीर्वाद, सहयोग बनाए तो आप बनाए रखें, क्योंकि यहाँ के लॉर्ड आपके सूर्य हैं और सूर्य वैसे भी सूर्य को हमारी जन्म कुंडली पिता कहा गया, पिता से सीधा संबंध है। तो इसलिए पिता से कोई आप व्यर्थ के आर्ग्यूमेंट मत करें, कोई व्यर्थ का कोई वार्तालाप मत करें, उनके कहे अनुसार कार्य करें, उनका आशीर्वाद बनाए रखें, उनकी सेवा करें। उनकी हेल्थ थोड़ी डिस्टर्ब हो सकती है, जिस वजह से आप चिंतित हो जाएं। लंबी दूरी की यात्राएं, विदेशों की यात्राओं में कुछ आपको व्यवधान देखने को मिल सकते हैं, थोड़ी परेशानी आपको यहाँ पर आ सकती है। लंबी दूरी की यात्राओं से कोई नुकसान हो सकता है। धार्मिक स्थान की यात्राएं आपकी पोस्टपोन हो सकती हैं। स्पिरिचुअलिटी, आध्यात्मिकता के भाव में कमी आएगी। लेकिन जो जैसे आप अपने जिस इष्ट की, भगवान की पूजा पाठ करते हैं, निरंतर करते रहिए, क्योंकि ये ग्रह स्थायी नहीं होते, इनका राशि परिवर्तन होता रहता है। तो आज जो आप पूजा पाठ करेंगे, भगवान में ध्यान लगाएंगे तो कल निश्चित रूप से आपको उनकी ब्लेसिंग और आशीर्वाद प्राप्त होगा। आगे करियर की दृष्टि से बात कर लेते हैं तो इस आठ तारीख तक तो स्थिति थोड़ी परिश्रम संघर्ष वाली रहेगी, कन्फ्यूज़न की स्थिति रहेगी। लेकिन आठ तारीख के बाद आप आजीविका चलाने के लिए कोई भी कार्य करते हैं, नौकरी करते हैं, कोई बिजनेस करते हैं, उसमें कोई परिवर्तन लाना चाहें तो ला सकते हैं। नौकरी परिवर्तन कर सकते हैं, स्थान परिवर्तन कर सकते हैं, व्यवसाय में परिवर्तन कर सकते हैं, कोई इंक्रीमेंट्स कर सकते हैं, कोई बदलाव ला सकते हैं, नया कार्य व्यवसाय कर सकते हैं। जो भी आप कार्य करते हैं आजीविका चलाने के लिए, तो आठ तारीख के बाद आप कोई भी डिसीजन लीजिए, उस तो, तो आप उस दिशा में थोड़ा परिश्रम, थोड़ा पुरुषार्थ करें, निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी, सक्सेस गेन करेंगे और आपको वहाँ पर स्थायित्व आपको प्रदान होगा। उसके बाद लाभ की दृष्टि से बात कर लेते हैं। लाभ की दृष्टि से स्थिति आपके अनुकूल है, आपके पक्ष में है, लाभ मिलेगा। बीच बीच में बड़े धन की प्राप्ति होगी, सोर्स ऑफ इनकम बढ़ेगा, कोई व्यवधान, कोई डिफरेंसेस तो आपको तकलीफें आ रही थी, कोई रुकावटें आ रही थी तो वो आपकी दूर हो जाएंगी। और बीच बीच में बड़े धन की प्राप्ति होगी। बड़े भाई बहन, मित्र वर्ग, खासतौर से मित्र वर्ग में मेल है तो फीमेल और फीमेल है तो मेल वर्ग से जो एज में आपसे बड़े हैं, फाइनेंशियल लाभ मिलने की पूरी संभावना रहेंगी और बीच बीच में बड़े धन की प्राप्ति भी आपको हो सकती है। जो जातक विदेशों में है उनके लिए स्थिति अनुकूल है, उनके पक्ष में है, तरक्की उन्नति के अवसर मिलेंगे। आपका विदेशों से कोई संबंध है, आप कोई भी कोई बिजनेस करते हैं, कोई नौकरी करते हैं और विदेशों की ट्रैवलिंग करते रहते हैं या एक्सपोर्ट इंपोर्ट का कार्य है, तो नए कॉन्ट्रैक्ट्स, नए संबंध बनेंगे, रुका हुआ धन आपका वापस आएगा। कोर्ट कचहरी वगैरह में कोई मुकदमा चल रहा है तो वहाँ से भी आपको जीत मिलने की संभावना रहेगी। देखिए मित्रों, यह फलादेश चंद्र राशि पर आधारित है। हर वीडियो में मैं आपको बताता हूँ, यह ध्यान ध्यान देने योग्य बातें हैं। इसकी अपनी इंपॉर्टेंस है, अपनी अहमियत है। यह जो फलादेश हम चंद्र राशि पर जो आधारित है आपको बताते हैं, आपको फलादेश करते हैं। लेकिन जो आपकी लगन कुंडली, जन्म कुंडली होती है, उसका विशेष और सर्वाधिक महत्व होता है। वह आपकी ज़िंदगी का आधारभूत है। तो एक बार अपनी कुंडली का विश्लेषण कराएं। जब दोनों चीज़ें टैली होती हैं तो शत प्रतिशत परिणाम देखने को मिलते हैं। उससे आप लाभ गेन करते हैं, आपका मार्गदर्शन होता है। छोटे छोटे उपाय करने से ग्रहों के दुष्प्रभाव से बचते हैं। अगर धनु राशि वाले जातकों की जन्म कुंडली के अंदर किसी ग्रह की दशा अंतर्दशा आपके पक्ष में, आपके फेवर में चल रही तो निश्चित मानिए यहाँ आपको बहुत तरक्की उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, आप लाभ गेन करेंगे। और अगर आपकी जन्म कुंडली के अंदर किसी ग्रह की दशा अंतर्दशा आपके प्रतिकूल चल रही है, आपके पक्ष में नहीं है, तो संभवतः फिर शुभ फलों में थोड़ी कमी आए और कठिनाई परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो एक बार विश्लेषण जरूर कराएं। उपाय के तौर पर क्या कीजिए, ओम गंग गणपति नमः वन नॉट एट टाइम्स, और उसके बाद एक हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए। उसके बाद एक संकट मोचन हनुमान अष्टक का पाठ कीजिए, हनुमान जी की आरती कीजिए। मंगलवार को शुद्धता प्योरिटी से रहें, हनुमान जी को लाल बूंदी का प्रसाद चढ़ाएं। मंगलवार को काली चींटियों को प्रतिदिन खिलाएं, पक्षियों को प्रतिदिन खिलाएं, तो ग्रहों से सुरक्षा प्रदान होगी, तरक्की उन्नति के अवसर मिलेंगे। सुखी रहें, स्वस्थ रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय श्री राम, जय श्री हनुमान।